इस पटाको की फैक्टरी में 25 शॉट वाले पटाके बनाय जाते हैं सबसे पहले इस मोटे कागस के टूब्स को मिट्टी लगा कर एक साइट से बंद कर दिया जाता है अब यहाँ 5 टूब्स को एक साथ चिपकाते हैं इसके बार टूब्स के निचले भाग में होल बनाय जाते हैं इन होल्स में बत्ती लगा कर पटाको को आपस में कनेक्ट किया जाता है ताकि सबी बताके एक साथ चल सकें फिर इन्हें एक साथ जोड़कर 25 शॉट का धाचा तयार किया जाता है इस धाचे की पाचो लाइन्स को भी बत्ती लगा कर आपस में कनेक्ट करते हैं जिसके बाद इस पर टेप लगाई जाती है अब सभी टूब्स में थोड़ी थोड़ी मात्रा में बारूद की गोलियां डाल कर ये गोल कागस लगाते हैं अब बारी आती है आजमान में आदिशवाजी दिखाने वाले इन चोटे पटाकों की इन पटाकों को ट्यूब्स में उल्टा करके डालते हैं अब फिर से गोल गत्ता लगाया जाता है तैयार हो चुके पटाकों के चारों तरफ रंग विरंगे कागस चिपका कर अच्छे से सजाया जाता है गोल सूख जाने के बाद इन पटाकों में फ्यूज लगा कर डिबों में पेक कर देते हैं